Prime 18news पर ताज़ा तरीन खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन भी दबाना ना भूलें।
यूपी के कौशाम्बी जनपद में कौशाम्बी पुलिस ने पुलिस अधीक्षक बृजेश श्रीवास्तव के निर्देश पर अवैध शराब माफियाओं पर बड़ी कार्यवाही की है। जी हां, कौशाम्बी में दूध डेयरी के आड़ में चल रहे अवैध शराब फैक्ट्री में कौशाम्बी पुलिस प्रशासन ने छापा मारा है। प्रशासन के छापेमारी से अवैध शराब तस्करों में हड़कंप मच गया है। मौके पर लगभग 360 लीटर अपमिश्रित शराब बरामद की गई तथा लगभग 30 कुंटल लहन नष्ट कराया गया एवं शराब बनाने के उपकरण तथा एक मोटरसाइकिल तथा एक डायरी जिसमें अपमिश्रित शराब के खरीदारों का हिसाब किताब लिखा हुआ है बरामद की गई है। सैनी कोतवाली क्षेत्र के धुमाई ग्राम सभा में अवैध शराब फैक्ट्री में एसडीएम सिराथू और सीओ डॉक्टर केजी सिंह के नेतृत्व में सैनी पुलिस ने छापा मारा है। कथित दूध डेयरी में अवैध शराब का कारखाना चलाया जा रहा था। चौकी इंचार्ज अझुवा गौरव त्रिवेदी को कुछ समय से गुप्त सूचना मिल रही थी कि धुमाई ग्राम सभा में पूर्व प्रधान हेमराज सिंह उर्फ राज बाबू सिंह की दूध डेयरी में बड़ी मात्रा में शराब कारखाना चलाया जा रहा है, लेकिन पूर्व प्रधान के रुतबा और ठोस जानकारी के अभाव में चौकी इंचार्ज गौरव त्रिवेदी शांत रहे। बीती देर रात खास खबरी की सटीक सूचना पर मंगलवार दोपहर पूर्व प्रधान राजबाबू सिंह के कथित दूध डेयरी फार्म में अपने उच्च अधिकारियों को सूचना देते हुए में हमराहियों छापा मार दिया, जिसमें 30 कुंतल अर्धनिर्मित शराब लहन और 360 लीटर अवैध कच्ची शराब बरामद की गई। मौके पर चार अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया।
जनपद कौशाम्बी में लगातार अवैध एवं अपमिश्रित शराब के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में एक सटीक सूचना के आधार पर आज सैनी थाना क्षेत्र के अझुआ चौकी में एक गाँव धुमाई है, जहाँ पुलिस बल ने दबिश किया और वहाँ से रंगे हाथ चार लोगों को शराब बनाते हुए गिरफ्तार किया है। वहाँ कुछ शराब में मिलावट की भी चीज़ें अवैध तरीके से पाई गई हैं। इस पूरे प्रक्रम में इन चार लोगों के पास से लगभग साढ़े तीन सौ लीटर शराब जो अपमिश्रित है वो बरामद की गई है। शराब बनाने के उपकरण बरामद किए गए हैं। वहाँ भट्टियाँ जल रही थीं और लगभग तीस कुंटल से अधिक लहन को नष्ट कराया गया है। इस पूरे मामले में एक गाँव के पूर्व प्रधान का नाम प्रकाश में आया है, जो डेयरी की आड़ में इस धंधे को बढ़ावा दे रहे थे। पूरे गिरोह का पर्दाफाश किया जाएगा, उनके खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई की जाएगी, एनएसए की कार्रवाई की जाएगी और इस अवैध धंधे को पूरी तरीके से बंद कराया जाएगा।